हेलो फ्रेंड्स और माई डियर स्टूडेंट वेलकम टू माई चैनल आज हम आपको करा रहे हैं गलित पटा का धमाल पार्ट 15 इससे पहले हम 14 पार्ट डाल चुकें अगर वो पार्ट आपने अभी तक नहीं देखें तो हम उनका लिंक वीडियो के अंत में देदेंगे आप पहां से वो पार्ट देख सकते हैं यहां पर हमने जितने भी पार्ट कराए हैं वो बिल्कुल सरल और विल्कुल इजी तरीके में कराए हैं जिससे कमजोर से कमजोर चातर भी उनको असानी से कर ले अगर आप यह सभी पार्ट कर लेते हैं उनकी प्रेक्टिस करते हैं तो मै अनुकूल प्रिकार बटे कुल प्रिकार का मतलब क्या होता जरा समझे वे प्रिकार जो हमारे प्रक्ष में होते हैं उन्हें कहते हैं अनुकूल प्रिकार ठीक है और कुल प्रिकार कुल प्रिकार वो केस होते हैं जो हमारे प्रक्ष में भी हो और हमारे प्रक्ष में नहीं भी है तो जो हैड होगा वह अनुकुल प्रकार और जो टोटल केस यह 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 जो हमारे पक्ष में हो और हमारे पक्ष में नहीं भी हो यानि कुल केस होने वाले भी और ना होने प्रोबल्टी पि इयगडीय का तो पहति अंदर हो कि कुल संख्या जैसे अट यह यह में किन नॉमबर होते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 यानि कि यह जो हो गया हो sample space हो गया क्या हो गया यह sample space ठीक है और इसमें माले यह हम कहें कि sum अंक आना चाहिए तो जो sum अंक है वो होगे इसकी event यानि दो चार्च है यह क्या कहलाएगी event कहलाएगी और यह कहलाएगा sample space और अकर हम इसमें एन लगा दें पीछे क्या लगा दें एन तो यह कहलाती है इसके अंदर अभयो की संख्या यानि sample space में अभयो की संख्या तो कितने हैं इसमें गिन लोगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो एनस बराबर आगया च्छे तो मैं गोस्तय इतना आपको संख्य में आगया होगा आप देखे है ये कॉस्षं है यदि ये गटना निश्चि दूरूप से घटती है, तो इसकी प्रैक्रटा है प्रैक्टा होती है अपक्यो जरा समझ ना देखें जैसे माली सोले फिल्म आपने दीखी होगी तो सोले फिल्म में क्या आता है कि वो जो सिक्का जो उच्छालता दोन तरफ हैड होता है यानिकि वो तो कैसी उच्छाले हैड आने ही आना है तो इस इस्तिती में जो प्रायक्ता हो जाएगी वो बन हो जाएगी अब हम यह कहें कि एक पासा उचला जाता है कि अंग साथ आने की प्राइकता जात कीजिए तो साथ तो कभी आई नहीं सकता पासे में क्योंकि पासे में जो अंग होते हैं एक से लेके छे तक होते हैं और हम कहरा है साथ आने की प्राइकता की जात कीजिए तो वो प्रैक्ता होगी वन, निमने से, आप देखे अगला कोशन है, निमने से, निमने से कौन सी एक घटना प्रैक्ता नहीं हो सकती, आप आपको बता दें, कि जो प्रैक्ता होती है, वो हमेशा जीरो और बन के बीच में लाई करती है, किसके बीच में प्रैक्ता जो होगी, पी जो जीरो के बरावर ही या जीरो से बड़ी बन से छोटी या बन के बरावर होगी यानि प्रैक्ता जो होती ही वो हमेशा जीरो और बन के बीच में लाई करती है तो अब यहाँ पर देखो जीरो से छोटी और बन से बड़ी कौन से संग्या है तो यहाँ पर हम देखेंगे निम्में से कौन से घटना प्राइक्ता की नहीं हो सकती अब देखें यहाँ पर दो वड़े तीन है तो दो वड़े जो तीन होगा तो वो निम्में से कौन से घटना प्राइक्ता नहीं हो सकती दो बड़े तीन यह भी एक से छोटी यह नहीं यह भी प्रायक्ता हो सकती है 0.7 यह भी प्रायक्ता हो सकती है 0.15 यह भी हो सकती है लेकिन यह कभी भी प्रायक्ता नहीं हो सकती है आप देखें क्यों नहीं हो सकती है क्योंकि यहाँ पर यह जो 1.5 है ये कौन से घटना प्राइक्ता की हो सकती, क्या ये हो सकती है, बिल्कुल नहीं हो सकती है, क्योंकि माइनस चिन आ गया है, क्या ये प्राइक्ता हो सकती है, बिल्कुल नहीं हो सकती है, क्योंकि एक से ज्याद हो गया है, क्या ये घटना हो सकती है, देखे आठार है, छोटी सं संक्या जो है एक से बड़ी है उपर बड़ी संक्या नीचे छोटी संक्या जब भाग देंगे तो यह जो संक्या आई ही वह हमेशा एक से बड़ी है इसलिए प्राइक्ता नहीं हो सकती अब यह question number next है समझें को यदि ये गटना के घटित होने की प्राइक्ता पी है तो उस गटना के घटित ने होने की प्राइक्ता क्या है अब आपको बता दे हम किसी भी घटना के घटने माली ये P ये घटना घटने की प्रायक्ता और घटना ने घटने की प्रायक्ता वो Q है इनका जो total होता है वो हमेशा 1 होता है दोबार समझे किसी घटना के घटने और ने घटने की प्रायक्ता का जो जोड़ होता है वो कितना होता है 1 होता है तो यहाँ पर देगे घटना घटने की प्राइक्ता P दे रखी है तो घटना के ने घटने की प्राइक्ता हमसे पूँची है तो घटना घटना की प्राइक्ता कितनी हो जाएगी P को हम इदर ले जाएगे 1-B यानि कि टोटल प्राइक्ता होती ही बन अगर हमें घटना घटने की प्रायक्ता मालू है और ने घटने की निकालनी है तो उसे बन में से माइनस कर देते हैं यह कुश्चन है एक लगगी की परकलिट करती है कि एक मैच में उसके खेल जीतने की प्रायक्ता इतनी है तो उसके खेल में हारने की प्राइक्ता क्या होगी यानि जीतने की प्राइक्ता जीरो पाइंट जीरो बन हमने अभी यह हमको बताया था कि टोटल प्राइक्ता जो होती हो बन होती है यानि कि पी जीतने की प्राइक्ता है और Q क्या है उसके हारने की प्राइक्ता टोटल कितना होता है इनका 1 होता है अब देखें जीतने की प्राइक्ता कितनी है हमार पर 0.08 तो अब हारने की निकालनी तो क्या करना हमें बन में से माइनस कर देना तो बन में से कैसे माइनिस करेंगे पहले लिखेंगे देगे ऐसे कितना माइनिस करना जीरो पाइंट जीरो आठ तो इसको माइनिस करेंगे 10 में से 8 है 2 और यह बचा 9 कितने आगे पाइंट जीरो पाइंट नौन तो उसके हादनेकी प्र seven लिए जीरो पाइंट नाइन तू अगर को सेमें चेज्ज करना तो आप इसी जो हैंड्रेट्ट से मेंटिप्लाइ कर देंगे तो इससे बिकाइब कर देंगे तो पॉत्य přेसेट कर यह बार आप 92 परसेंट तो उसके हाडने की प्राइक्टा कितनी हो गई 0.92 अब देविए अगला कोशन है दो मित्रों का जन्म जो समझें देखे कोशन बढ़ी आए दो मित्रों का दो मित्रों का जन्म बर्स 2000 में हुआ था प्रैक्ताग याद कीजिए कि उनका जन्म एक ही है आप ज़राद दिहान देंगे एक होता है लीपियर और एक होता नोन लीपियर कैसा एक लीपियर एले लीपियर और दूसरा होता नोन लीप यर तो उनली पियर कि अभजला इनको ध्यान सम्झेन आ तोता है उसने होते हैं 386िप और तीन पैसलिप दिएख शनब नोनली पेर होता हुटा उसमें होते हैं 665 जो है यानिक कि इसमें जो है बामन तो पूर्ण सकता होते हैं और दो दिन बचते हैं टू डेज ठीक है इसमें बावन पूर्ण सबता होंगे और एक दिन से इस बचेगा ठीक है अब जला ध्यान से समझना यहां पर कहाँ दो मित्रों का जन्म जो है दो है आर में हुआ अब दिखी जो संक्या चार से कड़ जाती है वो जो कहलाता है वो लीप प्राइक था का हमने भी फॉर्मला बताया प्राइक था का पी इबराबर अनी अपॉर एंस यह ताया ठीक है पीज इकल टू एनी अपॉर एनस जो हम चाह रहे है वो कितना है कि वह एक है और टोटल कितने दिन है तीन सो श्यासर्ट यानि एक दिन जनम हुआ वह बन हो गया तोटल दिन कितने हैं तीन सो श्यासर्ट तो प्राइकता कितनी होगी एक बटे तीन सो श्यासर्ट समझा आई अब देखिए नैस्ट को समझते है नैस्ट क्या है नैस्ट कोशन है सबसे एक अक्षा चुना जाता है अक्षा एक के चुनने की प्राइकता याद किई तो फ्रॉमूला क्या बताया है हमने प्रावरीटि का पी ए ए एक ही फ्रॉमूला अनूकूल परिकार बटे प्रॉल प्रिकार या सोटकम में इसको ऐसा लिच सकते हैं पी ई जी कल टू और यहां पर देखिए कितने वर्ड है 1 2 3 4 5 6 ठीक है और हमें क्या निकाला वर्ड एक ही प्राइक्ता निकालने तो मैं एक कितने और हुआ एक दो तीन चाहरा है वह कितना है चाहर अब तोटल कितने हैं टोटल नीचे लिखने हैं एक दो तीन चार पांच शे टोटल है चैश अब इसको काड़ देंगे देखिए दो दूरीन चार दो टीया चैश तो प्रैक्ता कितनी आगए दो बटे थीन अब देखिए देखिए लाकोशन है दो सिक्के एक साथ उच्छा ले जाते हैं अधिक से अधिक एक पट आने की प् सेम्पल स्पेस क्या होगा सेम्पल स्पेस क्या होगा प्रैतिदार्स समझ्टी दो सिक्के एक साथ उच्छा लेंगे तो यह होगा है हैड हो सकता है ठीक है एक हैड एक टैल हो सकता है या दोनों में टैल हो सकता है ठीक तो इसका एनस कितना हो गया एनस का मतला सेम्पल स्प गया क्या बुछा गया कि दो सिकेistic साथ उचह ले जाते हैं अधिक से अधिक एक पट्ट एक तो यह हो गया एक यह हो गया देक düşün यह राज इन इत beim नहीं कर देल और इक ट् से अधिक टैल निका लाज तो एक टैल लगा देंगे न का मतलब हो जागा इसके अन्दर अभी हो कि संख्या तरियन वेशिंए कितनी होगी फॉर्मॉला किया फ़ॉवल्टी क्या पी इजी कल टू अपॉन एड़ाबर कितना दीन और एने सब्सक्राइब तो फॉर्लिटी कितनी होगे इद रविट चार अधिक पास शो एकपासे की फैंक में बिसम संख्या आने की फ्रैक्ता ज्यात की जिए एक बासे की संक्झया निकी लगा देंगे पीछे तो एन से समस कितना हो जाएगा गिंलीजे उसमें पांच औरぞ साथ हम संख्या है कुछ बौड़े निकाली संख्या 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 होता है उसके अंदरlles on Maloney कि संख्या इचानल पर चल्पर निकालने प्रोवलिक insult संख्याav प्राइक्त आप पूरा फॉर्मूल्बा यह लगा सकते हैं प्रोवल्टी क्या होगी एगए इपान एस तो एनी कितना है देखिंगे हमने निकाला एनी तीन और कितना है ने सिक्के एक साथ उच्छा ले जाते हैं तब कोई चितने प्राप्ट करने की प्राइकता क्या थी आप देखें तीन सिक्क्रों के इच्छाल में सैंपल स्पेस क्या बनेगा पहले ता हम यह लिख लेते हैं सैंपल स्पेस सैंपल स्पेस क्या बनेगा तीन सिक्क्रों चालेंगे पहले दो हैड तीन हैड फिर दो हैड है एक ञोगे टी सीस्टार्वू एक शनी ही ऐड़ होmas दूर्ए ऑर एक हैड के huh रहत होसकता है-चैज एच टी और टी ठी एच और टी टी एच और टी नॉटैल देखे यह जो है टीन केस होसकते हैं 3 शिंगों के उंचहाल में यानि 3 शिंगों के by उचहाल होते हैं यह कह सकते हैं जिए टीन सिकें होते हैं दूसरे में भी निकल सकते हैं supposedly इसी होगा, sample space, तो ns कितना होगा, इसके अंदर आप यहोगी, संख्या, कितनी होगी, बताईए, आठ, अब दोगो, event चाहिए, हमें, किछाईए, तीन सिक्ट्रों के एक साथ उचा ले जाता है, तब कोई चितने प्राप्त हो, तो कोई भी चितने प्राप्त हो, यानि head प्र प्रावर हो गया, one, जब एक भी head ना हो, बाकि समय देखे, कम से कम, एक head है, तो probability कितनी होगी, probability, प्राइक्ता, अनुकुल प्रकार बड़े, कुल प्रकार, यानि की, n e upon ns, तो n e कितना है, one, और ns कितना होगी, आठ, तो प्राइक्ता कितनी होगी, one upon eight, अब देखे, पासे में वही नमबर आना चाहिए, और दूसरे पासे में वही नमबर आना चाहिए, अगर पहले पासे में एक आता तो दूसरे में भी एक आना चाहिए, तो ऐसे कितनी घटना है, यह हमें बताना, तो पहले मैंने अभी आपको बताया था, कि एक पासे में जो होते हैं, व दो पास एक साथ फैके जाते हैं, दिक प्रात होना चाहिए, यानि पहले पासे में भी वही नमबर आना चाहिए, दूसरे में भी, अब दोगा इसकी इवेंट क्या होगी, यानि पहले पासे में भी नमबर आना चाहिए, यानि कि पहले पासे में एक आया तो दूसरे में भी एक आना चाहिए, पहले पासे में 2 आया तो दूसरे में 2 आना चाहिए, पहले पासे में 3 आये, तो दूसरे में 3 पहले पासे में 4 आये, तो दूसरे में 3 और पहले पासे में 5 आये, तो दूसरे में 5 और पहले पासे में 6 आये, तो दूसरे में 6 तो इनको हम बोलते हैं दिख, तो कितने गटना है ऐसी एक दो तीन चार पांच शै तो यहां पर एण ई बड़ावर कितना हो गया यह उघ्जा चाह तो प्रवालटी तो पहले इनका माधिया निकालेंगे माधिय निकालने का तरिया क्या होता फॉर्मुला दिए गए आंक लोगों का जोड़ दिए आंक लोगों को अगर हम जोड़ें इन सबका जो टोटल आएगा वह सतर आएगा अब कितने संख्या एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस अधसे इसको भाग देंगे तो दस सते सत्ता यानि अंक साथ आने की प्राइकता निकाल लिए तो अंक साथ कितने वार आया जड़ा गिल लीजिए आप एक दो तीन जो हम चाह रहे हैं वह इवेंट किया है तीन है यानिकि एन ई वरावर कितना तीन देगे कितने बार आ यानिकी तीन बटे दस इसका अंसर आ गया अब देगे अगला कोशन है तेहरमा कोशन एक अधिवर्स में 53 प्राप्त होने की प्राइकता गयात किजिए अभी हमने पीछे आपको बताया था कि जो अधिवर्स का मतलब है लीपियर क्या है अधिवर्स का मतलब लीपियर तो है लीपियर का मतलब जिसमें 466 तो 3066 प्राब में किया ओता 3066 दिन होते की तdessu 266 देज तीए अब इसमें जो है 92 तो को सकता होते ried के видно अब दो दिन जो बस देँ वह क्या क्या हो सकते पहिए जो ने कहींए जो बजाएंगा उषके सेंपल सपेस क्या आओ संझेंगे संभीन मंडी खो सकते हैं DOC ऐंब हो सकता की मंडी चूसड़ी हो सकता और वैंश्ड़ी तेंटी हो सकता और तर्श्ड़ी झील इह क्या है यह व्राइडिय फ्राइडी सेटरेडें हो सकता ससर ऑर सब्सक्राइब किया हम पर देखिए इसमें संडे मैम में और एक सब्सक्राइब कि सफनर स्थ और संडे में अर्ट-वार संडे औरे न सब्सक्राइब जाने कि दो वार रhrज बार आए हुआ है तो e colleague कितना हो जाएगा नी बराओर हो जाएगा दो प्रोबिल्टी कितनी हो गई प्रोबिल्टी पी ई बरावर एनी अपों sunny अपों अनस फर्मॉला क्या है इनी अपों और तो प्रोबिल्टी को गई दो बटे साथ ये इसका आंसर हो गया आगे बढ़ने से पहले हम आप से चोटी से रुक्रेस्ट करना चाहेंगे अगर आप हमरे चैनल पर फास्ट टाइम विजिट करना है और अभी तक आप आपको हमारे द्वारा बनाएंगे वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और अपने फ्रेंड को जो हाई स्कूल में पढ़ना है उन तक सियर करना बिलकूर दो भूलिए तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट पार्ट यह आज हम समझते हैं तास की गड़ी से रिलेटिक क पत्ते उन्हें से चार सूट सो आज सूट को व्लते हैं इन 13 ती रही जो जो हो त्यों और रही आड़ पत्ते होते हैं तो इन तेघर पत्तों में चार पत्ते जो तेरह पत्ते हैं इनमें चार पत्ते हैं विसेस कार्ड होते हैं और जो नो होते हैं वो साधान पत्ते होते हैं जो विसेस कार्ड होते हैं वो होते हैं इका वाजसा बेगम गुलाम इसको इंगलिसमें बहुते हैं एस किंग क्वीन जैक और इसमें से तीन पत्ते होत आपको दिख रहे होंगे कि सबसे पहले तो देखी टिरह जा रही चार चार उसके बाद में यहां पाई यह रंगीन पत्ते भी में दिखा रहा हूं आ 먹ो देखे रंगीन पत्ते थे तीन दीन तुकुरी कि यहां पर देखे मैंने यहांपे डेटें के लिख दी है आप यहां पर देख सकते हैं तोnity कुत क्ति हुग prima को हुआँ कॉने कुल मिलना के बार है साधान कार्ड कितन हो गए मो थाने पर नोट को चथानो चोख थीस, चथीस हो गए साधांकाड, काले रंग के कितना होगए, 26 और रैड रंग के 26 ठीक है, और जो बीशेस काड है वो कितना होगए, 16 अब दिखे, इसमें जो कोष्ण आते हैं, किस तरह के आते हैं, आप हम इसको समझते हैं, कोष्ण करने से पहले आप ईकभार फूर अच्छ हbeiten अपने दिटेल को देखिये और यह अपने दिमाग में बसा लिए इसके बाद यह आप पूर्ष करके भी इसको अपने दिमाग में फूआरम कोशन आपको बता रहे हूं अब देखेंसे hemi अन्से दो चहते रहे हैं के अब ऊपर चतने प्राक्ताइए जातने पुरी में में महिंद ज़रू रasmur फर्ट लाल जाएगे और मतुरू ऑड़ाए उन्से काले रगाता निकार प्राइक्ता बताईए तो काले रंगे कितने होगी जर्णा बताईए येस हां तो काले रंगे कितने पत्ते हैं 26 यानि 26 बटा बावन यानि एक वड़े दो इसी में आप आप से मैं कहूं कि साध्मा पत्ता निकालने की प्राइकता बताईए तो साध्मा पत्ता निकालने की प्राइकता क्या होगी जड़ा बताईएं साध्मा पत्ता निकालने की प्राइकता क्या होगी जड़ा बताईएं साध्मा पत्ता निकालने की प्राइकता कितने जाएगी नो बटे, बावन, 36 बटे, बावन, इसको solve कर लेंगे, अंसर आ जाएगा, अब मैं कहूं, आप से विशेस कार्ड निकालने की प्रायक्ता बताईए, तो विशेस कार्ड कितने है, चार, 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 यानि कितने हो जागी, चार चोक, सोला, सोला बटे, बावन, अब आ लाकर फेस कार्ड कितने होगे, तीन चोक, बारा, तो फेस कार्ड निकालने की प्रायक्ता कितने होगे, बारा बटे, बावन, इसे काट लेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा, तो इस तरह से तासी गड़्टी से रिलेटिव, कोई भी प्रसन आपका आजाए, आप बड़े अर लाल लंग के बादसा लाने की प्रायक्ता कितने होगे, दो बटे, बावन, आप इसे में कहें कि लाल लंग के बादसा निकालने की, तो लाल लंग के बादसा यह किसमें होगा, देख, इसमें होगा, यह दो बड़े, बावन, तो इस तरह से कोई भी कोशन इसमें आ जाए, तासी गड़ी से रिलेटिव आप जवाब दे सकते हो अगर आपकी ये पैकोब कार्ड आपके दिमाग में है और इसके आपको अच्छे से और डिटेल से समझना तो आप तासी गड़ी परचेश कर लिजी और उसमें देखके अच्छे से समझ लीजी तो ये परिस्तना आपकी कुल पहले लिखेंगे हम N S का मतलब क्या है कि उसके अंदर S का मतलब होता कुल परसी दिया और N का मतलब उसके अंदर संक्या तो तासी गड़ी में कितने पत्ते होते हैं बावन पत्ते तो N S बराबर यहां पर हो गया बावन अब हमके चानल लाल रंग का बासा तो वही य त्वियादा कितनी होगी पि ए बरबर येस प्राइक्ता क्यों होती अनुखुल प्रकार बड़े कुल प्रकार यह निकी एन इपॉन एन एस तुरी ए एंए कितना है दो और एन एस कितना बावण इसे हम कट देंगे दो एक दो दुनी चार और दो चंग बार तो कितने आगी प्राइक था एक बटा 26 तो मैं समझता है यह कुश्चन आपको आगया होगा अब देखें दूसरा पार्ट है इसका भी पार्ट एक फैस कार्ट अर्था तस्वीर वाला पत्ता तो तस्वीर वाले पत्ते की इवेंट बताई आपट यह था होगी यहने कि तो ही अपार्ट त्रीण है अब भी पार्ट समझें देगे व्यां धीजिया क्या कहा रहा कि एक फैस कार्ड अठा तसवीर वाला पत्ता तस्वीर वाले कितने पत्ते aja तीन है एक में हो और मिला कर चार तो तो 3 एक पने होगा यहने कि आने सथ रभी वही हो फेसकाड गवार्द में एक पैक में जो फेसकाड कतने हो नहीं यह है हमें प्रकार और यहां परकार बार है बाह्मन अब इसको हम भाग दे देगें कितनास कितना होगा तीन बंटे मैं में समझता है कोरशन आप अगना पार्ट अब देंगे नैस्ट कॉर्शन है लाल रंग की तस्वीर वाला पता देखें लाल रंग की तस्वीर एक तो तीन लाला लंग की तस्वीर वाले जो पती एक तो इंठ महूँगए और पाग्म होगा यह निहीं तेन पत्तब så लिए एन share kali कितना हो जाएगा तो तीन पत्त हो जाएंगे एन के लावल लंके और 30 ज्यांगे किसके पान के एंध्य मेंगगा कितना हो गया चे स्च प्राइक तो नहीं के लिए तो हमस्का कितना प्राइक्ता इप प्राइक्ता का इपॉञण एनी अपॉन एने देखिए एक ही फॉर्मूला यूज कर रहा हूं है इसी से सारे कोशन करने का कराने का क्रियास कर रहा हूं तो पी प्राइक्त हो जाए एनी अपॉन एने इस यह निकी चेह बटा बामन अब इसको भाग दे लेंगे तो तीन दुनी दो ती अच्छा और दो दो चाह दो चाहा निकी प्राइक्त होगी तीन बटे 26 अब जलते हैं डी पार्थ की ओडिकर्ट क्या स्मझेंगे डी पानखा गुलाम तो फ़े पांगे गुलाम कितने है चरह बताएंगे पांगा गुलाम क्या होता एक ही तो है पांगा गुलाम तो एनिदू इनिक्तना हो परकार मैंने पहली वीडियो बहुत अच्छे उसको बताया है तो अनुकुल परकार होगा एक अपुल परकार होगा चब्श तो फ्राइक ताहूँ एक पडे चब्श अब देखिया हम चलते हैं इसका सी डी की पार्ट इसको देखी डी तो होगया हाँ अब ई पार्ट ई पार होते हैं बताइए N E बरावर हो जागा यहाँ पर 13 पत्ते होते हैं कुछ और N S यहने कुल कितने पत्ते हैं 52 तो परायकता कितनी जोगी प्रोवल्टी P E बरावर N E upon N S N E upon N S यहने कि 13 बटे 52 समझ दाए है कुछ पत्ते कितने हैं 13 तेरा चोप तो आंसा कितना आगिया एक बटा चार अब देखे इसका लास्ट पार एक इंट की बेगम तो इंट की बेगम कितनी है तो इंट की बेगम तो एक ही है तो इंट की बेगम कितनी है एक ही है तो इंट की बेगम कितनी है एक ही है तो इंट की बेगम की प्रैक्ता कितनी जाएगी यनिकी एक वड़ा राइकता पी इजी कल टू अजयागा अधिक न इजन्हें की एक वड़े बावन ये इसका आंसर आ गया मैं समझता है यह कोशन आपको बहुत अच्छे समझ में आगया होगा अब देखें नेस्ट कुशन में बता रहा हूं अब देखिए जो अगले जो पासे में क्या है एक पासे को दो वार फैंका जाता है या दो पासे एक साथ फैंके जाएं दोनों की इस्तिती बिल्कुल सेम रहती है तो कि पांच किसी भी बार में नहीं आए और पांच कम से कम एक बार में आए इसी इक में देखिए एक दूसा फोशन और है इसे भी आप 10 आना इन दोनों प्रस्थ लोका मैं एक साथ किरा रहा हूँ इसके लिए सबसे पहले इसकी जो पुल प्रस्थितिया वह में लिखोगा अब देखे आपको तो एक पासे में जो होता है वो कितने नंबर सोते हैं जड़ा बताएंगे एक पासे में कितने होंगे एक दो तीन चार पांच और शह इसी तरह से दूसरा पास होगा उसमें कितने होंगे उसमें भी होंगे एक से लेके छह तक अब हमें कुल केस बनाने तो कुल केस कैसे तो पूल केस बढ़ाने के लिए मैं यहां पर लिख देता हूं पहले पासे में मालीजी एक आया तो दूसरे पासे में भी एक आ गया पहले पासे में एक आया और दूसरे पासे में दो पहले पासे में एक दूसरे पासे में तीन पहले पासे में एक दूसरे पासे में चार और कि दो पासों में उच्छाल में जो कुल केस बनेंगे वो 36 बनेंगे यहाँ पर देकि एक कुल मिलाकर यहाँ पर यह 36 बन गए अब इसमें सबसरे पहला पार्ट यह है और उसके बाद देखिए यहां से बिल्कु गया होगा है 20, 21, 22, 23, 24 और यह 25 यानि 25 केस ऐसे हैं यानि कि N E बरावर कितना होगा है जो हम चाह रहे हैं वो कितना होगा है 25 ठीक है और टूटल N S S का मतलब होता हैं यह उखिता है यह यह अधی बरावर किक्सी पार्ड में नहीं आएगा तो इसके A पार्ट का दोखिए यह आए हैंसरा आने वाला P बरावर N E upon N S N E upon N S यह पूरा फॉर्मल लगाने लेख सकते हैं अनुकूल प्रिकार बटे यहने कि 25 बटा 36 अब यह इसका अंसर आ गया कुछ करटा है तो काट देंगे होना नहीं अब देखिए इसका B part B part क्या है B part है कि 5 कम से कम एक बार आएगा यानि 5 कम से कम एक बार आएगा जादे जादे कितनी बार आसकता है तो देखिए एक यह आला है एक और यह आगे है दो और यहाँ पर देखिए एक यह तीन और यह एक यह चार और एक पांच छे साथ आट नो दस और एक यह आपर 11 है यह पांच कम से कम एक वार मालना दो वार भी आ सकता है तो कुल मिलाग कितना होगा है 11 है तो जो हम चाहरे हैं वो कितना है NE बरावर 11 है और NS तो वही रहेगा जो की पहले था NS बरावर कितना है 34 प्राइक्ता कितनी हो जागी प्राइक्ता PEG कल टू NE अपोन NS NE अपोन NS 11 है वटे 34 तो मैं समझता है कोशन आपको समझ में आगया होगा अब देखिए इसी का जो दूसरा कोशन है वो भी इसी पर रिलेट इस को द्यान से पढ़ लिए देख एक दिव का आना तो एक जैसे अंक वाले कितने हैं जरा यहां से द्यान से देखिए एक जैसे अंक तो एक तो यह है एक जैसे अंक वाला एक और एक है एक जैसे अंक वाला एक एक दो और एक यह देखिए चार तीन और एक यहां पर है चार और एक यह पांच और यह के 6 दिख का मतलब क्या होता एक जैसे अंक को आला तो एक जैसे वाले अंक कितने एक दो तीन चार पांच छह तो जो हम चाह रहे हैं वो कितना हो गया हम चाह रहे है यह नहीं दिख अंक आना चाहिए तो यह है दूसरे कुश्चन का फर्स्ट पार्ट ठीक हैं और ने वराबर अनुकूल परकार, लटेगे, कुल परकार, तो अनुकूल परकार यानि कि जो हम चाहरें, दिखांग, वो छे है, कुल परकार कितने, चतिस, अच्छेस से चतिस को हम भाग देंगे, आगे आनसर एक वर डिच सै, अब देखें इसका जो सेकिंड पार्ट है, वो योग 10 आना है तो 3 ये 6 अभी यह नहीं देखे चार पांच ये कि या गे देखे एक तो या है मैं इसको अलग 5 से कर देता हूं दस अंकों का योग वाला कितना है ये एक आर उसके बाद देखिये यहां पर एक होगया दो और अंकों का दस योग दो और एक ये तो कितने केस हो गए ? तीन केस हो गए . अनकों का योग वाली कितनी केस काज सी थांक है right? तो कुछ नीली गेंद मैंने फलाल मान ली X तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ माना कुछ नीली गेंद इस थेले में से नीली गेंद निकालने की प्राइक्ता यानि इसकी जो प्राइक्ता है वो लाल गेंद निकालने की प्राइक्ता की दूनी है हुआ हमें नीचे कर लेता हूँ अगया है कि तो लाल गन निकाले प्रेक्ट कितनी होगी जरा बताएंगे अनुखुल प्रिकार बड़े कुल प्रिकार याने कि लाल गन कितनी है पांच और इस तरह निकालेंगे नीली गेन निकालने की पराइक तो इससे अंतर करने के लिए मैं इससे कह देता हूं पी एवन और इससे कह देता हूं पी एटू तो नीली गेन कितनी है एक्स और टोटल कितनी हो गई पांच प्लस एक्स यह वाली बात समझ में आगई पांच प्लस एक् पोटेर नीङ रखा है कि जो है कोँशर में पढ़नें की बारे कि नीली गैन निकालने की प्रैक्ता यानि कि यह वाली यह लाल्य गैन निकालने की प्रैक्ता की दूगनी हैं यहने की गिविंट दिया है कि आधि रहे का हमें पी टू बरावर डवल पी इवन समझें अब देखें निली गैन निकालने की प्राइक्टा लाल गैन निकालने फ्राइक्टा की दूग नहीं है अब हम यहां पर रख देंगे तो पी टू कितना है 5 x upon 5 plus x अब देखिए two ऐसी रहेगा p1 कितना है five upon 5 plus x अब देखिए सब 5 plus x सभर 5 plus x cancel हो गया आप इसको सब्सक्राइब कर लेते हैं यहां पर देखिए तो x जाए हैं आप these on Ugh 10 तो कितनी गेंद जागए हैं दस तो कांसर आंज़ा गए roll 10 तो पसंद आ रहे होगी अगर आपको हमारे दोरा बनाएगे वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा साथ में आपके जो फ्रेंड हैं उनको वाटसाफ फेस्बुक और इंस्टाइग्राम पर सियर भी कीजिएगा देखि अगली वीडियो तक के लिए आप SP मेश चैनल पर बने रहिएगा तब तके लिए जाहिए